नमस्कार, आप देख रहे हैं ASR today, मैं हूं आकाश सिंह रावत आपके साथ। आप सभी को गुड मॉर्निंग। और Magadh University Part 3 परीक्षा 2020 को लेकर के काफ़ी सारे कमेंट ये आ रहे थे कि सर Bsc के डेट शीट समझ में नहीं आ रहा है, किस प्रकार से केमिस्ट्री ऑनर्स का एग्ज़ाम होगा और किस प्रकार से जीएस का पेपर होगा और हमारा कौन सा डेट में प्रैक्टिकल का परीक्षा लिया जाएगा। कई सवाल ऐसे थे जो लगातार हमारे तक पहुंचाए जा रहे थे। तो इससे पहले मैंने आपको बीए का रूटीन समझाया था, उसमें काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला। उन सभी छात्रों को बहुत बहुत शुक्रिया। और इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। अगर फिर भी अगर आपके कुछ डाउट बचते हैं तो उसको आप कमेंट के माध्यम से या फिर हमें इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, जहां पे हम उसको जवाब देने का पूरी कोशिश करेंगे। तो Magadh University Part 3 Exam 2020 को लेकर के बात करेंगे। नए डेट शीट जो रिवाइज एग्जामिनेशन प्रोग्राम जारी हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे हम बता रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये नए डेट शीट के अकॉर्डिंग आपको बता रहे हैं 23/11/2020 में जो जारी हुआ था, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपको किसी भी सब्जेक्ट, आपका Bsc की मैं बात कर रहा हूँ, इससे पहले मैंने आर्ट्स के बारे में बताया था। तो अगर Bsc में जो भी आपका सब्जेक्ट है, जैसे कि Bsc में आपका आता है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ और जूलॉजी वगैरह जो आपका सब्जेक्ट आता है, तो ये आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि आपका सब्जेक्ट कौन सा है और पार्ट 1 और पार्ट 2 में आपने प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम आपने सब्जेक्ट जो ऑनर्स था उसमें दिया था या नहीं दिया था, ये आपको कंफर्म पता होना चाहिए। जैसे कि मैथ, मैथ में प्रैक्टिकल का परीक्षा नहीं होता है, केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में प्रैक्टिकल का परीक्षा होता है। तो ये आपको पता होना चाहिए सबसे पहले, ताकि आपके जो भी डाउट है वो सब का सब क्लियर हो जाए, ठीक है। अब रह गया केमिस्ट्री का सवाल, तो केमिस्ट्री के बारे में यहाँ पे आपको बताना चाहते हैं, केमिस्ट्री ही सबसे पहला कन्फ्यूजन माइंड में क्रिएट करता है, क्योंकि पहले अगर पार्ट 1 पार्ट 2 की बात करें तो केमिस्ट्री के लिए स्पेशली 3 एग्ज़ाम होता था ऑनर्स में, और बाकी दूसरे ऑनर्स की बात करें तो उसका मात्र 2 ही एग्ज़ाम होता था, ठीक है। तो सबसे पहले केमिस्ट्री पे ही हम लोग आपको लेकर के चलते हैं ताकि आपको डाउट ना क्लियर हो। तो केमिस्ट्री आपका सपोज that आपका ऑनर्स है, तो सबसे पहले केमिस्ट्री अगर है तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ग्रुप सी के अंतर्गत ये आ रहा है, ठीक है। ग्रुप सी अब हम लोगों को खोजना है, तो ग्रुप सी हमारा यहाँ पे देखिए आपका जो टाइमिंग है फर्स्ट सीटिंग में दिखा रहा है 2 तारीख को, 4 तारीख को, 7 तारीख को और 9 तारीख को। ये डेट शीट के अकॉर्डिंग बता रहा है ग्रुप सी वालों को परीक्षा इस इस दिन होगा, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पे आपका साइंस है, तो साइंस और कॉमर्स यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, साइंस और कॉमर्स का जीएस का एग्ज़ाम आपका 10 तारीख को पहले सीटिंग में ही ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब आप सोच रहे होंगे कि यार ये 4 पेपर दिया गया है तो हमारा प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम जो है वो कब होगा और अलग से होगा क्या? तो देखिए आपको 3 जो एग्ज़ाम है, एक ये आपका हो गया, एक ये हो गया 2, और ये हो गया 3, और ये जो चौथा एग्ज़ाम है, क्योंकि केमिस्ट्री में प्रैक्टिकल होता है, तो ये आपका एग्ज़ाम यहाँ पे इस डेट में नहीं होगा। इसी एग्ज़ाम को आप यहाँ पे जो आपका, आपका दिया गया है आप ये देख सकते हैं, ये आपका जो दिया गया है एक प्रैक्टिकल का डेट 11 से 14 के बीच में, ये डेट में आप जाकर के प्रैक्टिकल अपना आसानी से दे सकते हैं, ताकि आपको कोई भी किसी प्रकार का डाउट क्रिएट माइंड में ना हो। तो यहाँ पे प्रैक्टिकल का डेट दिया गया है और ऐसा कन्फ्यूजन मत क्रिएट कीजिएगा कि ये जो डेट में जो प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम यहाँ पे बता रहा हूँ मैं कि आपका जो पेपर एट है वो प्रैक्टिकल है, तो ऐसा नहीं करना कि आप नौ तारीख को ही जा कर के कॉलेज में प्रैक्टिकल देते हैं तो पता चलेगा कि आपका एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा वहाँ, ठीक है, प्रैक्टिकल का। तो इसीलिए मैंने आपको क्लियरली मेंशन कर दिया कि आप अपने कॉलेज में भी बात कर सकते हैं कि प्रैक्टिकल का परीक्षा आप कब से ले रहे हैं, ठीक है। तो पेपर एट उन छात्रों का है जिसका प्रैक्टिकल का परीक्षा होता है, तो वो प्रैक्टिकल का परीक्षा पेपर एट के तौर पर कॉलेज में देंगे। बाकी का तीन परीक्षा सबको आपको यहाँ पे सेंटर पे देना होगा। सपोज that हमारा मैथ आपका है, ठीक है, मैथ आपका सब्जेक्ट है, हम कुछ एग्जांपल लेकर के समझा रहा हूँ तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सपोज that आपका मैथ है, तो अब मैथ हम लोग खोजते हैं कि मैथ हमारा कौन से ग्रुप में है, तो मैथ हम खोजने के लिए यहाँ पे आप देखिए मैं दिखाता हूँ, साइकोलॉजी, हिस्ट्री, उसके बाद मैथ आपको यहाँ पे खोजना है, देखिए मैथमेटिक्स, ठीक है, यानी कि ग्रुप बी में हमारा आ गया है, ओके। तो अब ग्रुप बी का परीक्षा कहाँ पे है, तो यहाँ पे देखिए ग्रुप बी का सेकंड सेटिंग में परीक्षा एक, दो, तीन और एक चार। अब बोलिएगा कि सर ये चौथा पेपर एट इसका जो है इसका भी क्या प्रैक्टिकल यहीं पे होगा, तो सबसे पहली बात मैथ में प्रैक्टिकल होता ही नहीं है, तो इसका जो चौथा पेपर है यानी कि मतलब पेपर एट जो हम बोलेंगे इसको, वो आपका इसका सेंटर पे ही लिया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद साइंस यहाँ पे दिख रहा होगा शॉर्ट में साइंस कॉमर्स, इसका जीएस का परीक्षा कब होगा, तो यहाँ पे आपको दिख सकते हैं दस तारीख को पहले सीटिंग में होगा, ओके। तो ये काफ़ी एकदम इजी वे में मैंने आपको समझा दिया है आपके रूटीन को। मुझे नहीं लगता कि कोई भी डॉट आपके माइंड में क्रिएट हो रहा होगा, और अगर किसी प्रकार का डॉट क्रिएट हो रहा होगा तो आप हमसे संपर्क ज़रूर कीजिएगा। चलिए मैं आपको कुछ और सब्जेक्ट के बारे में बता देता हूँ ब्रीफ में, ताकि आपको डॉट और भी जो माइंड में क्लियर है वो हो जाए। तो सबसे पहले मैं शॉर्ट में बताता हूँ ये चीज़ें जो आपको जानना चाहिए, क्योंकि मैं मेन चीज़ आपको बता चुका हूँ। तो ये सबसे पहले कि आपका जो ऑनर्स है, मान लीजिए ऑनर्स आपका है आपका मैथ, ठीक है, मैथ ऑनर्स है आपका। तो मैथ में क्या है कि आपका दो दो सौ मार्क्स का सब एग्ज़ाम होगा, ठीक है, दो सौ मल्टीप्लाई चार मतलब कि चार एग्ज़ाम होगा, ठीक है। ऑनर्स की बात कर रहे हैं, आपका कितना हो गया आठ सौ, और उसके बाद फिर आपका प्रैक्टिकल इसमें तो होता नहीं है, तो फिर आपका जीएस का पेपर होगा, फिर ये आपका यहाँ पे एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो पहले हम लोगों की क्या होता था कि पहले पार्ट वन में आपका दो एग्ज़ाम केमिस्ट्री को छोड़ करके, ठीक है, पार्ट टू में आपका दो एग्ज़ाम, उसके साथ में इसके साथ में सब्सिडरी रहता था दो सब्जेक्ट का, चाहे अगर आपका केमिस्ट्री और दूसरा कुछ फिजिक्स ऑनर्स है तो केमिस्ट्री मैथ रखना पड़ता था।
फिर उसके बाद पार्ट वन में टू में भी सेम पैटर्न फॉलो होता था और पार्ट थर्ड में फिर आपका सब्सिडरी ख़त्म हो जाता है और सिर्फ और सिर्फ ऑनर्स पे ही आपका होता था कि आपको जो आपका सब्जेक्ट होता है ऑनर्स, ताकि आप भी कह सकें कि मैंने फाइनल ईयर का जो है सिर्फ सिर्फ ऑनर्स से आपका सब कुछ किया है, ठीक है। तो ये तो रह गया डेट शीट समझने के बाद। अब हमें मुझे ऐसा कमेंट लगातार ये आ रहा है कि सर एक बार डेट शीट तो समझा दिया आपने और इससे पहले भी आपने समझाया था, लेकिन कैसे इतनी कम समय में नए पैटर्न को हम लोग फेस करेंगे एग्ज़ाम में, ये आप हमें कुछ गाइड कीजिए, ठीक है। तो इसके बारे में मैं आपको एक वीडियो बना के प्रोवाइड कराऊंगा और उस वीडियो को बनाने के साथ आपको मैं एक चीज़ बोलूँगा कि आप उस चीज़ को समझिएगा, क्योंकि कोई भी जादू नहीं होता है, किसी चीज़ को समझना चाहिए। और ऐसा बात नहीं है कि सारा बच्चा का पैटर्न फेल हो गया तो सारा मतलब मतलब पैटर्न चेंज हो गया तो सारा बच्चा फेल कर जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। सवाल बहुत ईजी ईजी पूछे जाएंगे। और जैसे आपका परीक्षा पहले पार्ट वन पार्ट टू में चलते आया है, जिस प्रकार से सिस्टम चलते आया है, ठीक है, समझ सकते हैं चीज़ों को, मैं ओपनली नहीं बोलूँगा, उसी प्रकार से सिस्टम चलने की मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है, क्योंकि जिस प्रकार से नया पैटर्न चेंज हुआ है, छात्र कुछ पढ़े नहीं है और अचानक से पैटर्न चेंज हो गया तो छात्र पास नहीं कर पाएंगे सही से। हालांकि तो ये सब चीज़ें सब कुछ सही रहेगा, आपको परेशान मत नहीं होना है। और एक वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हालांकि कि ऑब्जेक्टिव का कैसे आपको प्रिपरेशन करना, ताकि आप मार्केट में हालांकि गैस अवेलेबल है तो आप उसको परचेस कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंग, लेकिन उतना भी आप परचेस कैसे कीजिएगा, आप इस चीज़ को सोचिए कैसे मतलब आप कुछ कम समय में उसको याद कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, क्योंकि अचानक आप तो भाई लिखने का प्रैक्टिस में लगे हुए थे कि हम लिखेंगे लिखेंगे, तो अब यहाँ पे अचानक से आपको ऑब्जेक्टिव दे दिया गया है, तो कैसे आप मान लीजिए एक क्वेश्चन पढ़िएगा तो कैसे आपको पता चलेगा कि यही क्वेश्चन आने वाला है। कई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और उसी में से आपको खोजना है। तो खैर जैसे सिस्टम चलते आ रहा था पार्ट वन पार्ट टू में वैसे चलेगा, आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये है भैया बिहार और यहाँ पे छात्र की कोई गलती नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार से अचानक से पैटर्न में बदलाव आया है तो इसमें छात्र की गलती नहीं है, नहीं होना चाहिए ऐसा। और इस चीज़ को सबको ख्याल रखेगा। और भी यूनिवर्सिटी में एग्ज़ाम हुआ है तो छात्रों का अच्छा एग्ज़ाम गया है, आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जितनी जल्दी हो सके, ताकि उनको Bsc के डेट शीट सब सही से समझ में आ सके। और चैनल को अगर आप करना चाहते हैं सपोर्ट, तो ये भैया आपको यहाँ पे दे रहे हैं हम आपको अपना फ़ोन पे, गूगल पे और पेटीएम नंबर, ताकि काफ़ी लोग सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। हालांकि डिस्क्रिप्शन में भी ये डाल देंगे, लेकिन तिहत्तर उन्नीस इकहत्तर बत्तीस सौ जिन्होंने इस वीडियो को लास्ट तक देखा होगा, मुझे पक्का उम्मीद है कि वही लोग इस वीडियो को इसे हमारे सपोर्ट करेंगे। गूगल पे नंबर, फ़ोन पे नंबर और पेटीएम नंबर, ठीक है। तो ये है नंबर भैया तिहत्तर उन्नीस इकहत्तर बत्तीस सौ, एकदम बिहारी ठेठ भाषा में मैंने आपको बताया है। सपोर्ट कीजिए ताकि हम इसी प्रकार की लगातार मेहनत आपके लिए करते रहें, ठीक है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।